CTET जुलाई 2023 के छात्रों के लिए सबसे बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। जी हाँ दोस्तों, CTET जुलाई 2023 की परीक्षाएं शुरू होने जा रही हैं। अभी अभी सीबीएसई ने आप सभी के एडमिट कार्ड पर सबसे महत्वपूर्ण नोटिस जारी कर दी है। जितने भी CTET 2023 के छात्र आज की वीडियो देख रहे हैं, अंत तक बने रहे। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को ऑन कर लें, ताकि आगे भी CTET परीक्षा से संबंधित अपडेट आप सभी तक सबसे पहले बिल्कुल सटीक पहुँचा जाती रहे। CTET परीक्षा से संबंधित अपडेट के लिए गूगल पर जाकर सर्च करें CTET Hindi प्रो। आप सभी के सामने यहाँ पर सबसे फर्स्ट वेबसाइट आ जाएगी, इस पर क्लिक कर लेना। आज की लेटेस्ट अपडेट आ चुकी है CTET जुलाई 2023 की छात्रों के लिए। जी हाँ दोस्तों, लेटेस्ट अपडेट Latest update के अनुसार CTET 2023 की परीक्षा तिथि यहाँ पे सामने निकल के आ चुकी है और साथ ही साथ लाखों छात्रों को लगा है काफ़ी बड़ा झटका। CTET की परीक्षाएं फिर से हो रही हैं आगे। आपको बताते हैं CTET जुलाई परीक्षा से जुड़े हुए लाखों छात्र छात्राओं के लिए सीबीएसई ने काफ़ी बड़ी खुशखबरी जारी कर दी है। CTET जुलाई परीक्षा को पाँच जुलाई से शुरू किया जाना था, लेकिन अब CTET परीक्षाओं पर बड़ा परिवर्तन होने जा रहा है। इससे जुड़ी हुई काफ़ी महत्वपूर्ण सूचना अभी अभी सीबीएसई ने जारी कर दी है। लेटेस्ट अपडेट के अनुसार CTET में छात्र छात्राओं की संख्या इस बार बढ़ चुकी है। CTET में अप्लाई करने वाले छात्र छात्राओं की संख्या दोगुनी हो चुकी है। इस बार करीबन 30 लाख से भी ज़्यादा छात्र छात्राओं ने CTET 2023 एग्ज़ाम के लिए आवेदन किया है, जिसके चलते यहाँ पर अब CTET की परीक्षा को एक दिन में कराया नहीं जा सकता और CTET जुलाई परीक्षा को कई शिफ्टों में कराया जाएगा। इस बार भी CTET परीक्षाओं में रिजल्ट तैयार करने के लिए जो है नया फॉर्मूला लागू किया जाएगा, जिसको हम लोग बोलते हैं नॉर्मलाइजेशन का नियम। नॉर्मलाइजेशन का नियम इस बार भी लागू किया जाएगा CTET के रिजल्ट को तैयार करने के लिए। तो काफ़ी बड़ी बड़ी अपडेट सामने निकल के आ रही है। वही बात करें तो CTET 2023 के छात्रों के लिए काफ़ी बड़ी खुशखबरी। पाँच जुलाई से जो एग्ज़ाम आप सभी के अब शुरू होने थे, लेटेस्ट अपडेट जो आज आई है उसके अनुसार बताया जा रहा है CTET की परीक्षाओं को जुलाई में कराना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो चुका है। अब CTET की परीक्षाओं को अगस्त में कराया जाएगा लेटेस्ट मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार। और काफ़ी बड़ी खुशखबरी इस बार CTET की जो परीक्षाएं हैं पाँच अगस्त 2023 से ही आप लोगों की शुरू की जा सकती हैं।